हेलो दोस्तों, मैं आशीष कुमार अपने YouTube channel bihar gk tricks में आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग eduteria के current affairs का प्रैक्टिस सेट 16 इस वीडियो में देखेंगे। तो यदि आप लोगों ने अब तक हमारा चैनल bihar gk tricks सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे भारतीय इस्पात संघ के महासचिव के रूप में चुना गया है? तो किसे चुना गया? आलोक सहाय को। नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में भारत के पहले खेल मध्यस्थता केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो कहाँ किया गया? अहमदाबाद में। अब नेक्स्ट प्रश्न है, व्यक्तिगत रूप से लगातार दो ओलंपिक खेलों में पदक जीतने वाली भारत की पहली महिला हाल ही में कौन बनी? तो पीवी सिंधु। नेक्स्ट प्रश्न है, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर किस व्यक्ति के नाम पर रखने की घोषणा की गई है? तो मेजर ध्यानचंद के नाम पर इस खेल रत्न पुरस्कार नाम रखने की घोषणा की गई है। नेक्स्ट प्रश्न है, वैश्विक शिक्षा शिखर सम्मेलन अर्थात ग्लोबल एजुकेशन समिट 2021 का आयोजन कहाँ किया गया? तो कहाँ किया गया? लंदन में। नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में भिन्न चर्चित खिलाड़ियों के रूप में कौन सुमेलित नहीं है? तो इसका उत्तर है प्रणति नायक हॉकी से हैं, यह सुमेलित नहीं है। बाकी जो है सभी सुमेलित हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, 10 लाख से कम आबादी वाला भारत का कौन सा शहर 100% वैक्सी कर, वैक्सीनेशन करने वाला देश का पहला शहर बना? तो इसका उत्तर है भुवनेश्वर। नेक्स्ट प्रश्न है, द्विवार्षिक भारत की प्रमुख सैन्य प्रदर्शनी डेफ एक्सपो 2022 का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? तो यह किया जाएगा गांधीनगर में। अब नेक्स्ट प्रश्न है, किस व्यक्ति को वर्ष 2021 के लिए लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया जाने की घोषणा की गई है? तो किसे की गई? साइरस पूनावाला को। नेक्स्ट प्रश्न है, टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारतीय हॉकी टीम ने किस देश को हराकर कांस्य पदक जीता? तो किस देश को हराकर? जर्मनी को हराकर कांस्य पदक जीता। नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में नौसेना के नए उप प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो इसका उत्तर D S N Ghormade. Next प्रश्न है, हाल ही में नियुक्त राष्ट्राध्यक्षों में कौन सुमेलित नहीं है? तो इसका उत्तर है सी एस्टेबैन ओकॉन, यह सीरिया के राष्ट्रपति नहीं है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय वायुसेना ने पहली बार स्वदेशी जेट जैव ईंधन का प्रयोग किस विमान में किया? तो इसका उत्तर है A N thirty two. Next प्रश्न है, हाल ही में प्रकाशित पुस्तक नेहरू तिब्बत एंड चाइना के लेखक हैं कौन है? तो इसके लेखक है अवतार सिंह भसीन। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय खिलाड़ी बजरंग पुनिया ने किस खेल में टोक्यो ओलंपिक में कांस्य पदक जीता? तो इसका उत्तर है बी कुश्ती में। नेक्स्ट प्रश्न है, किस भारतीय पहलवान ने टोक्यो ओलंपिक में पुरुषों की संतावन किलोग्राम फ्री स्टाइल कुश्ती में रजत पदक जीता है? तो इसका उत्तर है रवि कुमार दहिया ने। अब अगला प्रश्न है, हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा किस डिजिटल भुगतान समाधान को लॉन्च किया गया? तो किसे लॉन्च किया गया? ई रूपी को। अब नेक्स्ट प्रश्न है, वृक्षारोपण हेतु किस राज्य सरकार के द्वारा अंकुर योजना की शुरुआत की गई? तो इसका उत्तर है मध्य प्रदेश के द्वारा अंकुर योजना की शुरुआत की गई। नेक्स्ट प्रश्न है, अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने किस ग्रह के लिए वर्ष 2028 से 2030 तक दो रोबोटिक मिशन लॉन्च करने की घोषणा की है? तो इसका उत्तर है शुक्र ग्रह की।
नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो टीवी नरेंद्रन को। नेक्स्ट प्रश्न है, राष्ट्रीय सांख्यिकीय कार्यालय के आंकड़ों के अनुसार भारतीय अर्थव्यवस्था में वित्त वर्ष 2020 से 21 में कितने प्रतिशत की गिरावट आई है? तो इसका उत्तर है सात दशमलव तीन प्रतिशत। अब नेक्स्ट प्रश्न है, वर्ष 2020 में पद्म विभूषण से सम्मानित किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री अनिरुद्ध जगन्नाथ का इक्यानवे साल की उम्र में तीन जून को निधन हो गया? तो इसका उत्तर है ए, मॉरिशस। नेक्स्ट प्रश्न है, किस राज्य सरकार द्वारा उद्यमियों को चिकित्सा प्रौद्योगिकी क्षेत्र में अपने विचारों का परीक्षण करने हेतु एक प्लेटफॉर्म प्रदान करने के लिए प्रोजेक्ट तेज लॉन्च किया गया? तो यह किस राज्य सरकार के द्वारा? तो तेलंगाना। नेक्स्ट प्रश्न है, अरब सागर के क्षेत्र से भारत के पश्चिमी तट को प्रभावित करने वाला उष्णकटिबंधीय चक्रवात ताउते का नामकरण किस देश ने किया है? तो इसका नामकरण म्यांमार ने किया है। अब नेक्स्ट प्रश्न है, किस राज्य सरकार द्वारा ताजी सब्जियों के होम डिलीवरी के लिए मोमो मार्केट ऑनलाइन एप्लीकेशन जारी किया गया है? तो इसका उत्तर है मणिपुर। अब अगला प्रश्न है, इसमें आपको मिलान करना है। पहला नाम आता है गिलमोर गिलमोर लाशो, ये कौन है? तो ये है इक्वाडोर के राष्ट्रपति, अर्थात ए का चार नंबर। दूसरा है अनातोले माकोशो, ये कौन है? तो ये है कांगो गणराज्य के प्रधानमंत्री, अर्थात बी का तीन नंबर। तीसरा है बशर अल असद, ये कौन है? तो ये है सीरिया के राष्ट्रपति, अर्थात दो नंबर। और आखिरी बचा स्टीफन लोफवेन, ये है स्वीडन के प्रधानमंत्री, अर्थात एक नंबर। तो आइए देखते हैं किसमें किस कूट में चार तीन दो एक है। तो पहला में ही है चार तीन दो एक, अर्थात पहला नंबर ऑप्शन ही सही है। अब नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में प्रकाशित पुस्तक लैंग्वेज ऑफ ट्रूथ ऐसे 2003 से 2020 के लेखक है। कौन है इनके लेखक? तो इनके लेखक है सलमान रुश्दी। अब नेक्स्ट प्रश्न है, पंजाब सरकार ने मोहाली इंटरनेशनल हॉकी स्टेडियम का नाम बदलकर किस हॉकी खिलाड़ी के नाम पर रखा है? तो इसका उत्तर है बलवीर सिंह। अब नेक्स्ट प्रश्न है, इटली द्वारा भारत के किस राज्य में पहला मेगा फ़ूड पार्क स्थापित किया गया? तो इसका उत्तर है गुजरात में। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत ने किस देश के साथ मिलकर जलवायु और स्वच्छ ऊर्जा एजेंडा 2030 की शुरुआत की है? तो इन्होंने अमेरिका के साथ इसकी शुरुआत की है। अब नेक्स्ट प्रश्न है, विजडन अवार्ड 2021 के संबंध में कौन सुमेलित नहीं है? तो आइए देखते हैं बारी बारी से। 2010 के दशक का अवार्ड विराट कोहली ने जीता, यह बिल्कुल सही है। 1990 के दशक का अवार्ड सचिन तेंदुलकर ने जीता, यह भी सही है। 1980 के दशक का अवार्ड कपिल देव ने जीता, अर्थात सभी सुमेलित हैं। अब नेक्स्ट प्रश्न है, मार्च 2021 में जारी ईज ऑफ़ लिविंग इंडेक्स 2020 में कौन सा शहर प्रथम स्थान पर रहा? तो उनका नाम है बंगलुरु। नेक्स्ट प्रश्न है, लेवेंडर के फूलों की खेती को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में अरोमा मिशन की शुरुआत की गई? तो यह जम्मू कश्मीर में किया गया है। अब अगला प्रश्न है, हाल ही में भारत ने किस देश के साथ पनडुब्बी बचाव सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो सिंगापुर के साथ पनडुब्बी बचाव सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किया है। अब अगला प्रश्न है, किस राज्य में स्थित जुकू घाटी में हाल ही में आग लगने की घटना हुई? तो यह हुई है नागालैंड में। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस शहर में पहली बार स्ट्रॉबेरी महोत्सव का आयोजन किया गया? तो यह किया गया झांसी में। नेक्स्ट प्रश्न है, ई परिवहन लॉन्च करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना? तो उसका नाम है हिमाचल प्रदेश। नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग द्वारा झारखंड के किस ज़िले में 900 साल पुराने बौद्ध मठ की खोज की गई है? तो यह किया गया हजारी बाग में। नेक्स्ट प्रश्न है, जिंसा नदी पर दुनिया के दूसरे सबसे बड़े जल विद्युत बाँध बैहेतन बाँध का निर्माण किस देश ने किया? तो यह किया है चीन ने। नेक्स्ट प्रश्न है, किस मंत्रालय द्वारा डीप ओशन मिशन की शुरुआत की गई? तो यह किया गया पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के द्वारा। अब नेक्स्ट प्रश्न है, वैश्विक शांति सूचकांक 2021 के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो यह कथन सही है केवल तीन, अर्थात 2020 में भारत का स्थान 140वां था। अब नेक्स्ट प्रश्न है, किस राज्य ने दुनिया का पहला जेनेटिकली मॉडिफाइड रबर का फॉर्म परीक्षण शुरू किया है? तो यह किया गया असम सरकार ने। नेक्स्ट प्रश्न है, ओलंपिक खेलों में भाग लेने वाली दुनिया की पहली ट्रांसजेंडर एथलीट लॉरेल हर्बर्ट का संबंध किस देश से है? तो इनका संबंध है न्यूजीलैंड से। अब अगला प्रश्न है, केंद्र सरकार ने किस केंद्र शासित प्रदेश में हाइड्रोकार्बन परियोजना के प्रस्ताव को मंजूरी दी है? तो यह मंजूरी पुदुचेरी केंद्र शासित प्रदेश में दी गई है। नेक्स्ट प्रश्न है, पैरा ओलंपिक खेलों में दिव्यांगजनों को प्रोत्साहित करने के लिए किस मंत्रालय द्वारा दिव्यांग खेल केंद्र की स्थापना की जाएगी? तो यह की जाएगी सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से किस राज्य में तीन दिवसीय त्योहार रज महोत्सव मनाया गया? तो रज महोत्सव उड़ीसा में मनाया गया। अब नेक्स्ट प्रश्न है, किस शहर में भारत का पहला ट्रांसजेंडर कम्युनिटी डेस्क खोला गया है? तो यह खोला गया हैदराबाद में। अब नेक्स्ट प्रश्न है, कौन 28 गेमी पुरस्कार अपने नाम करने वाली प्रथम महिला बन गई? तो उनका नाम है बियोंसे। अब नेक्स्ट प्रश्न है, टोक्यो ओलंपिक 2020 स्वर्ण पदक जीतने वाले नीरज चोपड़ा का संबंध किस खेल से है? तो इसका उत्तर है डी जेवलिन थ्रो अर्थात भाला फेंक से।
अब नेक्स्ट प्रश्न है, स्टार्टअप ब्लिंक द्वारा ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम इंडेक्स 2021 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? तो इन्हें बीसवां स्थान प्राप्त हुआ। तो यह था प्रैक्टिस सेट 16 का आखिरी प्रश्न। आशा करता हूँ आप लोगों को हमारा यह वीडियो पसंद आया हो। यदि आप लोगों को हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। फिर मिलते हैं नए प्रैक्टिस सेट के साथ। आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।